Hello everyone and welcome back to viral बंदा तो गैस आपके लिए एक और वीडियो लिकरा गया हूँ और आज की वीडियो में हम बात करने वाल ही Google Keyboard Customization की कैसे आप अपने Google Keyboard को दिखने में और ज्यादा सुन्दर बना सकते हो तो यह हमारा Simple Google Keyboard है जो की Default Theme के साथ साथ है अगर मैं जाता हूँ थीम तो यहाँ पर कुछ खास थीम्स अवेलिबल नहीं है सिर्फ Google की Default Theme आपको देखने मिल जाता है और कुछ Gradient Theme और Background रप डाउनलोड कर सकते पर वो इतने खास नहीं लगता है और यहाँ पर मैं आपके लिए लिकर रहा हूँ एक बहुत ही शांदार मजिस्क मॉडियो जिसक कैसे हो को मैं बताता हूँ यहाँ पर आपको जी बूर्ड अप्लिकेशन है का इसी इंस्टॉल कर लेनी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो आप जाकर डाउनलोड कीजिए और इस्टॉल कीजिए जैसी इंस्टॉल हो जाता है आपको वही सिंपल करना है पर मशिन वग्यारा आपको दे दीना है फिर स्क्रियापको फोन को यहां पर बूर्ट कर लेना और पिर जड़से आपको फोन को यहां पर आप देख सकते हैं कि यह गुगल तीम्स का बहुत बड़भ है यहाँ पर आपको 100 रॉफ गूगल तीमS लिए गेभी मिल ज जाती है लग लग categories और sections आपको देखने के लिए मिलता है बहुत सारी different themes है इसकी इतने सारे मैं एकटर सब try करके नहीं दिखा सकता हूँ पर जो मेरे favorite है वह आपको apply करके दिखा हूँ जो की light themes के अंदर आते हैं guys इसमें आपको कुछ android 12 based themes देखने के लिए मिल जाता है मतलब जो material you design है उस तरीके के light themes आपको देखने के लिए मिलता है किसी एक theme पर click करो आपको preview देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस तरीके से और फिर आप उस package को install कर सकते हो नीचे दिए गए blue button से कर लेता है कि डाउनलोड और कुछी दिर में ऐसे डाउनलोड हो जाता है और फिर यह सारे थीम्स आपके google keyboard theme section में install हो जाएंगे तो कैसे आपको apply करना है वह भी मैं आपको show कर देता हूं guys सबसे पहले हैं पर हम गूगल की board खूलते हैं और यहाँ पर लॉग खोल करेंगे settings open करेंगे और फिर यहाँ पर हम जाएंगे theme section में और आप देख सबते कि यहाँ पर हमारा नई themes को install हो गए हैं और यह सारे themes material you design based ऐसा लगता है कि Android 12 के यह themes है पर actually है नहीं पर दिखने में तो यहाँ पर मैं आपको कुछ भी एक apply करके दिखा लिता हूं तो यहाँ पर मैंने यह apply कर दिया गईज अब हमारा google keyboard open करते हैं और देखते हैं कि क्या theme apply हुआ है तो of course guys theme यहाँ पर apply हुचका है और काफी सही लग रहा है देखने में और ऐसे कई सारे themes available है बहुत सारे themes है कैसा नदर आता है तो guys यहाँ पर आप दिख सकते हैं जो Google keyboard है बिल्कुछ सही नदर आ रहा है fit on the screen और यहाँ पर 100% अच्छा नदर आ रहा है इसके बाद कुछ और themes में आपको apply करके दिखा दूँगा हाँ उससे पहले मैंने जो यहाँ पर Google keyboard पर borders apply किया थे अगर हम बिना बॉर्डर के दिखते हैं कि थीम कैसा नदर आता है तो यहाँ पर मैं borders बंद कर देता हूँ तो यहाँ पर आप simply themes में जाओगे फिर आपने जो भी थीम अप्लाए कि आए वहाँ पर जाओगे और यह जो बॉर्डर बाल ऑप्शने को disable करके हम देखते हैं तो flat keyboard कैसा नदर अब मैं काम करता हूँ कि कुछ और थीम आपको शांदार से आरबोर्ट के थुरू apply करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर मुझे 3D theme pack काफी पसंदार है तो मैं इसको install कर लेता हूँ और फिर हम इनमें से कोई एक theme apply करके दिखेंगे तो यह अलग-अलग packs में आपको अलग- पर हमारे पुराने वाले themes कहां गए तो वह भी यहाँ पर है अनिस्टॉल नहीं होते हैं आप एक साथ multiple theme pack install कर सकते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो 3D theme pack काफी सही लग रहा है और borders के साथ और अच्छा लगता है अगर color combination में सही मिल जाए तो वही हम apply करता है जैस पर इनका जो guys overlay होता है वो भी काफी सही लगता है on button hold जब आप देखते हो तो ऐसा rounded में आपको देखने के लिए मिलता है जो काफी सही लगता है अब हम बिना borders के देखते हैं कि कैसा लगता है जो हमारा theme है 3D pack तो यहाँ पर guys बिना borders के कुछ इस तरीके के नदर आता है यहाँ पर मैं आपको बिता दो कि आप sound pack कैसे install कर सकते हो Google keyboard के लिए बाटम नविगेशन बापर जो second last option है यहाँ आपर sounds का option है जहाँ अपर अलग-अलग different devices companies की तरफ से जो sound जाते है Google keyboard के लिए और किसी भी keyboard के लिए आपको देखने के लिए मिल जाते हैं जैसे कि आपर iOS के लिए अविलीबल है Samsung sound available है तो Samsung वाला मैं आपको apply करके दिखा देता हो guys तो यह install हो गया और एक बार reboot आपको करना होता है जब आप sound flash करते हो नया वाला तो reboot करने से पहले मैं आपको अभी current sound यहाँ पर सुना देता हूँ कि currently हमारे Google keyboard कैसा sound कर रहा है तो अब हम कर लेते हैं हमारी device को यहाँ पर reboot और उसके बाद देखते हैं कि जो Samsung वाला sound वा अपला है हुआ है और कैसा उसका sound आने वाला है तो यहाँ पर मैंने फोन को खड़ लिया है reboot तो अब देखते कि reboot के बाद कैसा sound मिलता है तो गैस जैसे कि आपने सुना कि Samsung वाला sound अपलाए हुचुक है और अच्छी तरीके से working है तो यहाँ पर अगर आपको Google keyboard अच्छी तरीके से करना है अलग अलग different themes आपको ट्राय करने और sound style आपको ट्राय करने तो बेशक आप यहाँ पर आरबोर थी मेनेजर इंस्टॉल कर सकते हो लिंक की डिस्क्रिप्शन में है जाकर डाउनलूड करो और सिंप्ली इंस्टॉल कर लो अपने आप फ्लैश हो जाता है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक किये बगर मज जाना अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो अभी चैनल को सब इसे मिलने वाली है और जो पुराने सब्सक्राइब आरे गहीं वो तो सबस्प्राइब लिडियो को लाइक कर दो और यार हंड्रिट लाइक कर वाद इस वाली वीडियो पर अगर आपको पसंद आएउ प्लीज तो मैं ऐसी और वीडियो लेकर आता रहूंगा मिलते यह कैस नेक्स वीडियो में